हेलो एवरीवन, मैं राधिकाज किचन में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको dip diet के बारे में बताने जा रही हूँ, जो कि आपकी हेल्थ को बहुत अच्छी रखेगी और आपकी सब, आपको सभी बीमारियों से बचाएगी। मैं भी इसे छः महीने से यूज करती हूँ। इससे मुझे बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ है। पहले मेरा बीपी बहुत हाई रहता था, मैं दवाई भी बहुत ज़्यादा यूज करती थी, लेकिन जब से मैंने ये dip diet शुरू की है, मेरा धीरे धीरे बीपी भी नॉर्मल आ चुका है और मैंने दवाई भी अपनी कम कर दी है। तो इसलिए आज मैं आपके साथ ये शेयर करना चाहती हूँ, तो आप भी इसे ध्यान से सुने और ध्यान से देखें कि इसे कैसे फॉलो करना है। आप बीच में वीडियो को ना काटें, जिससे कि आपकी कहीं भी वीडियो छूट जाए और आप पूरा ना देख पाए, आपको बेनिफिट ना मिले। तो इसलिए आप इसे ध्यान से सुने और ध्यान से देखें। तो आपको क्या करना है dip diet के लिए, आपको सुबह छः बजे से लेकर बारह बजे तक आपको फ्रूट खाने हैं। आपको डेयरी प्रोडक्ट बिल्कुल नहीं लेना, दूध नहीं लेना, चाय नहीं लेना, पैकेट बंद वाली चीज़ें नहीं लेनी है। आपको सिर्फ फ्रूट यूज करने ओनली छः बजे से लेके बारह बजे तक। आपको अपने वेट, जितना आपका वेट है उसको आप दस से मल्टीप्लाई कर ले, उतने फ्रूट आपको, उतने ग्राम फ्रूट आपको लेने हैं। जैसे कि मैं बता देती हूँ आपको एग्जाम्पल, सत्तर किलो वेट है तो आप उसको दस से मल्टीप्लाई करोगे तो सात सौ ग्राम आ जाएगा। तो आपको सात सौ ग्राम फ्रूट यूज करनी है। तो देखना आपको धीरे धीरे इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। आपकी जो बीमारी है उसमें भी धीरे धीरे आराम हो जाएगा। आपकी जो दवाइयाँ ज़्यादा चल रही है वो भी धीरे धीरे कम हो जाएगी। कहते हैं शुगर में फ्रूट नहीं खाते, मिठाई ये मत खाओ, वो मत खाओ, लेकिन शुगर इससे बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा आपका, आप इसे यूज करोगे तो। आप किसी भी तरह के फ्रूट यूज कर सकते हैं, जैसे कि मैंने लिया हुआ है पपीता, बनाना, ऑरेंज, किनो, एप्पल, अमरूद। तो आप भी जो आपके पास फ्रूट है आप उसी को यूज करें, उसी को खाएं, आपको उसी से बेनिफिट मिलेगा। अगर आप चाहते हो कि एक बार में ये फ्रूट हमसे नहीं खाए जाएंगे तो आप इसको तीन या चार बार में डिवाइड करके भी खा सकते हो। बीच में थोड़ा सा खा लिया आपने छः बजे, फिर सात बजे, फिर आठ बजे, ऐसे थोड़ा थोड़ा करके आप इसको बारह बजे तक आपको ओनली फ्रूट फ्रूट यूज करना है बस। मैंने आपको अभी सुबह बताया था फ्रूट खाने के लिए <clears throat> अपने वेट के अकॉर्डिंग सत्तर किलो है तो आपको सात सौ ग्राम खाना है। अब मैं बता रही हूँ आपका दोपहर में हमें क्या खाना है। दोपहर में हमें, हमने जैसे सात सौ ग्राम खाया है सुबह तो अब उसका हाफ करना हमें। अब हमें खाना है साढ़े तीन सौ ग्राम सैलेड। तो सैलेड में आप कुछ भी ले सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल है। मैंने खीरा लिया है, गाजर, मूली, टमाटर। अब हम इसको साढ़े तीन सौ ग्राम खाना खाने से पहले खाएंगे। इसको साढ़े तीन सौ ग्राम खाने के बाद हम कुछ भी खा सकते हैं। हम मीठा भी खा सकते हैं, तला हुआ भी खा सकते हैं, हमें कुछ भी नहीं से देगा। कहते हैं हमें ये नुकसान देगा, ये चीज़ हम नहीं खाएंगे, हम सब कुछ खा सकते हैं। तो इसलिए आप इसको ज़रूर यूज करें। और साढ़े तीन सौ ग्राम आपको सेवेंटी के जी के अकॉर्डिंग आपको खाना है। इस चीज़ का ध्यान रखें तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। और आपको फिर शाम को मैं बताऊंगी डिनर में आपको क्या खाना है, कैसे खाना है। खाना आप पेट भरकर खा सकते, जितना आपको खाना है वो आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अभी हमने साढ़े तीन सौ ग्राम सैलड खाई थी। अब उसके बाद हमें खाना खाना है। जो आपके घर में बना हुआ है वही खाना है। मैंने आज घिया बनाई है तो मैं घिया ही खा रही हूँ। तो ऐसे आप कुछ ना करें भाई ये नहीं खाएं हम वो नहीं खाएं, जो आपके घर में हो सैलेड खाने के बाद ही आपको खाना खाना है। जितना आप खा सकते हैं उतना खा सकते हैं। मैंने आपको सुबह का बताया था सात सौ ग्राम, दोपहर में बताया साढ़े तीन सौ ग्राम। अभी ये रात का हमारा है। इसमें मैंने पालक, मेथी और सरसों तीन चीज़ ली है। पत्ते में कुछ भी हो आप, और मूली के पत्ते, ये आपको रात में खाने हैं। ये खाने हमें सत्तर ग्राम खाना खाने से पहले। और वैसे हो सके तो आप खाना ना खाए तो ज़्यादा फ़ायदा रहेगा आपको। रात को आप सैलेड ही लेकर सो जाए और सात बजे से पहले पहले ही खाना है आपको, सात बजे के बाद खाना नहीं खाना। ये मैंने वेट के अकॉर्डिंग बताया है, मैंने एग्जाम्पल दिया था आपको सत्तर किलो का। आप उसी के अकॉर्डिंग देखना कि आपका वेट कितना है। पचास किलो है तो आप उसको दस से मल्टीप्लाई करें, आपका पाँच सौ ग्राम हो जाएगा। तो ऐसे ही आपको अपने वेट के अकॉर्डिंग देखना है, पचास किलो है, अस्सी किलो है, नब्बे किलो है, जितना भी वेट है। अब मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें जिन्होंने नहीं किया है, लाइक करें, कमेंट करें और ये डाइट ज़रूर फॉलो करें। इससे आपका शरीर की जो भी बीमारी है धीरे धीरे वो ख़त्म हो जाएगी।
आप इस डाइट को अच्छे से फॉलो करना, आपको पूरा पूरा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि मुझे भी इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। पहले मेरे क्लोटिंग बनी हुई थी जगह जगह पे शरीर में ब्लैक निशान बन चुके थे, लेकिन जब से मैंने डाइट शुरू की है तब से मेरे सारे ब्लॉकेज ख़त्म हो चुके हैं। मेरे को किडनी की प्रॉब्लम थी, उसमें भी मुझे बेनिफिट मिला है। अब मैं तला हुआ घी सब कुछ खाती हूँ, नहीं तो पहले मैं खाती थी तो मुझे चक्कर आते थे। इस डाइट को फॉलो करने से मुझे बहुत बेनिफिट मिला है, इसलिए मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ। तो कृपया आप भी इसे ज़रूर फॉलो करें और अपने शरीर की बीमारियों को ख़त्म करें। धन्यवाद।